नमस्तार दोस्तों मैं हो जाते और आप देकर आपना चैनल इस माथ होट प्लान के अगर आपके पास भी बजट कम है और आप एक बेद्वीन सा घर चाहते हैं तो आप इस मॉडल को स्लेप कर सकते हैं कि आज का जो प्लान होने वाला है वैंने बजट के अकॉरडिंग बना है कि अगर आप आपके पास तीन साले तीन लाग रुपए है और आप एक बेतरीन घर का नक्सा चाहते हैं तो आप इस मॉडल को स्लेप कर सकते हैं यह मॉडल गाओं यह सहर जहां पर भी आपका जगया हूँ वहां बनवा सकते हैं और यहां पर कुछ चीज़ों को अगर मैं और चीज़ी करता तो यहां पर बजट बढ़ता तो मैंने उस हिसाब से मॉडल को क्रेड किया है कि बजट के ऊपर आपका घर ना जाए आपकी जो मकान बना रहा हूं हो ना चाहिए तो इसको आप बिल्कुल यह मैं सोची है कि मैंने यहां पर इस चीज़ी नहीं करेंगे और नहीं तो पर आपका बजट बढ़ेगा मैं की लिए बता दूं आपको तो आज का जो मॉडल होने वाला बहुत ही खास और श्पेशल होने वाला है वीडियो को आप पूरा देखीगा और चैनल को सब्क्राइब नहीं कि आपको जरू करिएगा क्योंकि यहां प जिन्दगी गुजर जाती है और जिनके पास बजट कम है वो भी अपना इक बेटरीं से घर चाहते हैं तो उनके अगॉर्ड में ज्यादा तर कोशिच करता हूं कि बजट फ्रेंगली आउस में डियानी करके दूं तो चलो आज के मॉडल का हम डिसकस कर लेते हैं तो यह दे बहुत ही कम रखा है कुछ ज्यादा चीशें नहीं क्रेट की है पूरा भी एलिवरेट करूंगा प्रॉपर तरीके से आपको समझाओंगा कहां पर क्या बना हुए इसी मॉडल को आप साड़े तीन लाग उर्पय तक बना सकता है इसी मॉडल को जो मैं दिखा रहा हूं और पूरा एलिवरेट करने वाला हूं बहुत ही प्रॉपर तरीके से तो यह देखिए कि इस फ्रेंट लेविशन सबसे मेले सामने से आपका मॉडल ऐसा दिखिएगा साइड से दोस्तों आप ऐसा देख चाकते हैं फ्रेंट डिक में और बैक से ढाला कि क्लोज्डी होगा मैंने क्रीट कर दिया आप इसे हटा सकते हैं यह देखिए बहुत एक फूर्प प्लान आपके समने में डिस्कस कर रहा हूं बात करता हूं इसके टॉप पर देखिए कि सिंपल अचाहता है और ग्रल वगार मैंने बना दी है और ग्राउंड फ्लोर की बात करूं तो यह पूरा ग्राउंड फ्लोर जिसे मैं डिस्कस कर रहा हूं तो देखिएगा यहां पर एक सबसे पहले मैं ऊपर से दिखाना चाहूं यह आपको बड़ा सा मैंने बैड्रूम केवल बैड्रूम दोस्तों सिंगल वेड्रूम हाऊस प्लान है सिंगल एक बैड्रूम बना हुए बजट के आकोर्डिक मैंने बना है यह सिंगल बैड्रूम में जो रूम है इसको आप सेपलेट करके आगे लगबग साले तीन फिट में यह सज़ा डाइब का और उसमें दो पिलर और डोर और दोनुदर विंडो डेजाइन किये हैं और इस्टेर्स भी दिये हैं तो आप इसे एज़ा सैप्लेट भी इस्तिमाल कर सकते हैं इसके बाद आप इधर की बाद करें तो इधर से कर चड़ेंगे तो य यहां पर आप ही मैंने जो करेंट में क्रेट किया एक बैट्रूम और किचिन पस कुछ भी क्रेट रही है चोटा सा वारंदा हो रहा है इतना ही मैं बोला हूं कि तीन से साले तीन लाग बार महां बना सकते हैं अगर आप चीज़ें बढ़ाएंगे तो बजट बढ़ेगा ज इस किचिन को छोटा करके हाप करके एक तरव लिट बात और एक तरव किचिं और एक तरव बैटूम बना सकते हैं अब उपर जाने के लिए जीना यहां पर नहीं बनाएगा है स्टेर्स नहीं बनाईगी है उसके लिए आप स्टेर्स ही रूज करनी पढ़ेंगी जो लकड़ी की शीड़ी आती है या आप लोही की बनवाले जिसकी भी चाहें कुल्मलाग ने बजट को रिड्यूस करने के मैंने कोशिच की है यह इस ब फोर फिट आपके चलाई जो की विट है और बारा फिट लगबग गहराई घर की है तो यह पूरा मॉडल ग्राउंड फोर बनके होता है लाश प्रोड क्या साले तीन फिट का बौंडरी वाल उपर और बेतरी इस तक ग्रिल का डिजाइन को एल से में वाने दिया है बीच मे बजट फ्रेंडली हो लोगों को घर बना शकें तो इसमें आपको एक दो कमी देख रही होंगे एक लेट बात के और श्टियर्स की तो लेट बात का मैंने सेलूशन बता दिया क्योंकि आपका किशन का भी बढ़ा था आप इससे सेपरेट कर सकते हैं दो में पार्ट सेपरा रहा हो आप हमें पिश्ट कर रहे हूं तो वीड़ा को लाइश जरूर कर दें तो दोस्टों अगर आपको हमारा प्लांट पूसर ना आ हम तो प्लीज यह जरूर करें और आपको क्या लगता है यह मोडल मैंने बताया ति तीस साड़े तील को मन जाए गा अगर बन पूर चकते हैं जी हां यह मकान बन सकता है अगर नहीं बनेगा आपको लगता है नहीं यह बजट यह फ्रेंडली नहीं है यह 3,5,5 वे नहीं बनेगे तो वह भी आप अपना जरूर बता है कि आप मकान यह 3,5,5 वे बनेगा यह नहीं बनेगा क्या मैं ऐसे ही मॉडल बजट फ्रेंडली और बना हूं आप लोगों के लिए आप में यह भी बता सकते हैं अपना सजेशन दे सकते हैं और वीडियो मैं जाहिए आसा करता हूं कि आपको पुश्चन